हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप लोग? तो आज मैं शेयर करूँगी आप सभी के साथ में एक मज़ेदार धमाकेदार कॉम्बिनेशन रेसिपी जिसे आप लंच या Dinner में ट्राई कर सकते हैं फ्रेंड्स, क्योंकि ये बहुत ज़्यादा मज़े की बनती है और बनाना बहुत आसान है। तो एक धमाकेदार नई ज़बरदस्त रेसिपी चलिए बनाना सीख लेते हैं। तो सबसे पहले हमें ना एक बोल लेनी है, जिसमें हमें क्या करना है कि सबसे पहले शक्कर डालना है। यहाँ पे एक बड़े चम्मच मैंने शक्कर लिया है। इसी के साथ मैं यहाँ पे ऐड करूँगी इसमें एक बड़े चम्मच नमक। और अब इसमें हमें शक्कर नमक डालने के बाद में गुनगुना दूध डालना है। मैंने यहाँ पे 125 ml दूध लिया है। अभी शक्कर पूरी तरह से डिज़ोल्व हो जाएगी तो स्पून से मिक्स कर दीजिए, क्योंकि गर्म दूध में शक्कर नमक बहुत जल्दी से घुल जाता है। देखिए यहाँ पे अच्छे से मिल गया है। तो अभी हमें क्या करना है, इसमें लेना है मैदा। तो एक बड़े कप मैं मैदा ले रही हूँ। इसी के साथ मैं एक बार और कप से मेजर कर कर मैदा लूँगी, यानी कि दो कप हो गए। और अब इसमें हमें क्या करना है कि कुछ और चीज़ें डालनी है, जिसके लिए एक बड़े चम्मच से दो चम्मच हमें डालना होगा दही, जो कि बिल्कुल फ्रेश ताज़ी दही होनी चाहिए। साथ ही इसमें हमें डालना होगा थोड़ा सा बेकिंग पाउडर, जो कि लगभग मैंने एक छोटे चम्मच लिया है। बेकिंग पाउडर ही लेना है आपको, सोडा नहीं लेना है। साथ ही इसमें हमें दो चम्मच डालना है वेजिटेबल ऑयल। अब देखें हाथों से अच्छे से मिला देना है सारी चीज़ों को। और ये देखें बिल्कुल कंबाइन होने लगा है। लेकिन इन केस अगर आपको लगे कि ये थोड़ा टाइट हो रहा है तो यहाँ पे आपको गुनगुना पानी चाहिए होगा। ये देखें थोड़ा सा गुनगुना पानी तकरीबन एक चौथाई कप के लगभग डालकर मैंने अच्छा सा डो गूँथ लिया है, बिल्कुल मुलायम नरम सा। जब ये डो लग गया तो इसके ऊपर थोड़ा सा वेजिटेबल ऑयल डालकर इसे हमें कवर कर कर तकरीबन 10 मिनट के लिए साइड पर रखना है। नेक्स्ट स्टेप की तरफ आते हैं, जहाँ पे हमें कुछ मसाले निकाल लेने हैं, जिसके लिए मैंने लिया हुआ हरा धनिया आधा बंच। इसी के साथ मैंने दो तीन हरी मिर्चें ली हुई हैं। साथ ही मैं यहाँ पे इसमें लूँगी प्याज, जो कि मैंने एक मीडियम साइज़ के लिए है, रफली काट कर। इसी के साथ हमें चाहिए होगा लहसुन और अदरक। तो लहसुन की मैंने कलियाँ ली हैं, तकरीबन 10-15 कलियाँ और दो इंच का टुकड़ा अदरक का। अब इसमें हमें कसूरी मेथी लेना है एक बड़े चम्मच, और इन सारे ही मसालों को ताज़ा पीस कर बिल्कुल पेस्ट बना लेना है। तो अब हमारा जब पेस्ट रेडी हो जाता है तो हमें एक मैरिनेशन बोल लेना है, जिसमें हमारा तैयार किया हुआ ये हरा मसाला पेस्ट डाल देना है। ये मसाला पेस्ट डालने के बाद में इसमें आपको कश्मीरी मिर्च पाउडर एक चम्मच चाहिए होगा, आधे छोटे चम्मच हल्दी का पाउडर चाहिए होगा। साथ ही इसमें आपको लगेगा भुना और कुटा हुआ ज़ीरा पाउडर। तो ज़ीरा जब आप ग्राइंड करें तो थोड़ा सा पहले उसको भून लें, उसके बाद उसको पीसें। और इसी के साथ आधे छोटे चम्मच से भी थोड़ा सा कम काली मिर्च का पाउडर, क्योंकि हमने हरी मिर्च भी डाली है। साथ ही इसमें धनिया पाउडर एक चम्मच डालिए और नमक टेस्ट के हिसाब से एक से डेढ़ चम्मच। साथ ही इसमें थोड़ा सा हमें दही भी शामिल करना होगा, तो तकरीबन एक बड़े चम्मच काफ़ी होगा।
और अब हाथों से ये जो हरा मसाला पेस्ट है, इस पर ये मसाले अच्छे से मिला दीजिए। देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे हमारा ये मसाला बिल्कुल अच्छे से मिल गया है और देख सकते हैं आप मसाले की कलर कितनी प्यारी हो गई है। तो इस पॉइंट पे हमें लेना होगा बोनलेस चिकन। तो मैंने यहाँ पे लिया हुआ है तकरीबन 500 ग्राम बोनलेस चिकन, जिसको मैंने डाइस में कट किया हुआ है और ये सारा मैंने डाल दिया अच्छे से वॉश कर कर। अब ये जो मसाला है ना, इसी के साथ हमें इसमें चिकन डालने के बाद में डालना होगा विनेगर, जो कि मैं एक बड़े चम्मच ले रही हूँ। विनेगर की जगह पे आप चाहें तो लेमन जूस भी डाल सकते हैं। विनेगर डालने की ख़ास वजह यही है फ्रेंड्स, क्योंकि चिकन बोनलेस हमारा जो है ना बहुत जूसी बनेगा, सॉफ्ट बनेगा अगर आप विनेगर डाल देंगे थोड़ा सा तो। इसी के साथ इसको मिला लेने के बाद में हमें इसमें दो बड़े चम्मच टमाटो केचप ऐड करना है। तो यहाँ पे केचप डालते ही आपकी जो चिकन है ना एक अनदर लेवल पे चली जाती है और बहुत ही लजीज बनकर तैयार होती है। तो डाल कर देखिएगा, आपको मज़ा आएगा। मसाला मिलाकर साइड पे रख दें तकरीबन 20 मिनट के लिए। अब हमें एक पैन लेना है जिसमें हमें डालनी है फिर से कुकिंग ऑयल, क्योंकि हमारी चिकन ऑलरेडी 15-20 मिनट से मैरिनेट हो गई है तो पकाने की तरफ आते हैं। और अब पैन में थोड़ा सा तेल डालने के बाद में हमारी जो चिकन बोटियां हैं वो हमें इसमें प्लेस कर देनी है। तो मैंने यहाँ पे जो चिकन की बोटी रखी है वो बिल्कुल दरमियाने साइज़ की रखी है, बहुत ज़्यादा बड़ी नहीं रखी है, जिससे गलने में बहुत आसान होती है। अभी यहाँ पे देखें सारी की सारी बोटियाँ मैंने यहाँ पे लगा दी हैं, इस तरह से पूरा स्प्रेड कर दिया है, पैन पे लगा दिया है। और अब इसे लगातार तेज़ आंच कर कर पाँच मिनट तक कुक कर लें, जिसकी वजह से जो इसके मॉइस्चर और जूसेस निकलेंगे वो ड्राई होना शुरू हो जाएंगे और चिकन की कुकिंग भी स्टार्ट हो जाएगी। तो अभी यहाँ पे दो तीन मिनट हुए हैं, तो हमें ना लगातार फ्लेम हाई रखनी है, कवर भी नहीं करना इसे, ओपन पैन में इसी तरह से पकने दें इसे। और अब हल्के हल्के हाथों से आप इसे स्टर करें तो आप देखेंगे क्या कि साइड में ना चिकन के क्या हो रहा है कि ग्रिल मार्क्स आने लगता है। तो तेज़ आंच पे पकाने की यही वजह है कि इसमें से बहुत सारा पानी नहीं निकल पाए, ये बहुत अच्छे से कुक हो और बहुत मज़े का ये चिकन बनकर तैयार हो। तो अभी यहाँ पे देखिए हल्के हाथ से पलट देने के बाद में इस तरह से हमारा चिकन हुआ है। तो इसी तरह से हमें दोनों तरफ से इसको ग्रिल कर लेना है, जिसके इसके ऊपर बहुत अच्छा फ्लेवर आ जाता है। बीच में अब आप इसे चला सकते हैं क्योंकि आपका जो मसाला है वो बेस को लगने लगता है। तो इस तरह से अलट पलट करते रहे हैं और जब तक पका लें जब तक इसके ऊपर ग्रिल मार्क्स नहीं आए। तो यहाँ पे स्टार्टिंग के पाँच मिनट में इस तरह का हुआ है ये। तो अभी हमें इसे लिड लगाकर पकाना होगा मीडियम फ्लेम पे चार पाँच मिनट और। तो इस टाइम पे हमें इसको फ्लिप करने के बाद में लिड लगा देनी है और लिड लगाने के बाद में छः सात मिनट तक इसे धीमी आंच पे कुक होने दीजिए या फ्लेम मीडियम रखिएगा क्योंकि इसमें मॉइस्चर ख़त्म हो गया है। अब देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे हमारा छः सात मिनट हो चुका है और चिकन खुद के जूसेस में बिल्कुल पूरी तरह से गल चुका है, ऑयल सेपरेट होने लगा है और ये देखें ग्रिल भी हो गया है क्योंकि पैन को लग रहा है। तो इसी तरह से हमें थोड़ा सा लगा हुआ चिकन चाहिए, इसकी वजह से इसमें एक अच्छी सौंधी सौंधापन आता है और चिकन बहुत ही ज़्यादा उम्दा बनता है। देखिए पीसेस टूट रहे हैं, इसका मतलब चिकन गल चुका है और हल्का सा भुन भी गया है। तो बस हमारा चिकन 10-12 मिनट में ही बनकर तैयार हो जाता है। साइड पे कर लीजिए। अब एक दोबारा से आपको पैन लेना होगा और इस पैन में आपको बटर डालना होगा। बटर यहाँ पे मैं एक चम्मच डाल रही हूँ। अगर बटर आपको लगे तो आप ज़्यादा भी डाल सकते हैं या कम भी कर सकते हैं। इसी के साथ बटर को थोड़ा मेल्ट कर लीजिए क्योंकि बटर से इस चिकन का फ्लेवर बहुत अच्छा आता है और ये इजी चिकन Dinner recipe है। अब बटर में हमें थोड़ा सा साबुत ज़ीरा डालना है। ज़ीरा जैसी क्रैकल होता है, इसमें हमें बारीक कटी हुई लहसुन डालनी है। तो लहसुन का इसमें बहुत अच्छा फ्लेवर आता है, प्रोमिनेंट टेस्ट आता है लहसुन का। तो यहाँ पे मैंने लहसुन की कलियाँ चार पाँच पीस ली, उसको काट कर डाल दिया है और लहसुन गोल्डन हो गई है तो इसमें हरी मिर्च डाल रही हूँ मैं। यहाँ पे ये हरी मोटी वाली मिर्चें ली हैं मैंने। अगर ये मिर्चें आपके पास नहीं है तो आप इसकी जगह पे कैप्सिकम यानी कि शिमला मिर्च भी बारीक काट कर डाल सकते हैं। यहाँ पे देखिए ये जो हरी मिर्चें मिल गई हैं तो इसमें हमें आपको याद होगा चिकन जो हमने मसाले से निकाल कर डाला था वो मैरिनेशन यहाँ पे डालना है। थोड़ा पानी डालना है, फिर से एक चम्मच बटर और इसी के साथ इसमें दो चीज़ें जो कि चाट मसाला और काला नमक, ये दोनों चीज़ें हमें लाजमी यहाँ पे डालनी है। डालने के बाद में इस मसाले को बिल्कुल दानेदार होने तक, जब तक ऑयल या बटर जो हमने डाला है वो सेपरेट नहीं होता, तब तक आप इसे लगातार भूनते रहें, जिससे मसाले की भुनने की बहुत अच्छी खुशबू आ जाए और मसाले का कच्चापन ख़त्म हो जाए। ये देखिए फ्रेंड्स, हमारा मसाला बिल्कुल अच्छा दानेदार शक्ल का हो गया है और अच्छी सी भीनी भीनी खुशबू आने लगी है। बटर के साथ में ये मसाला बिल्कुल प्रॉपर तरह से भुन चुका है। और ये देखिए इस तरह की शक्ल हो गई है इस मसाले की। तो अभी हमें यहाँ पे हमारा सारा जो हमने ग्रिल कर कर रखा था चिकन, वो इसमें ट्रांसफ़र कर देना है। तो बस देखिए फ्रेंड्स, चिकन के कितनी प्यारी शक्ल हो गई है और बहुत अच्छे से ग्रिल हुआ है। और आप चाहे तो ऐसे भी इस चिकन को ग्रिल वाला चिकन भी टेस्ट कर कर देख सकते हैं, आपको बहुत अच्छा लगेगा। एंड में हमें इसमें थोड़े से खुशबू के मसाले जो कि हमने हमारा घर का बनाया हुआ गरम मसाला डाला है होममेड, आधे छोटे चम्मच। और इसके ऊपर हमें फिर से एक से दो बड़े चम्मच रेड चिली सॉस या टमाटो केचप आप यहाँ पे डाल सकते हैं। अगर आपको थोड़ा स्वीट पसंद आता है तो आप टमाटो केचप डालें, थोड़ा तीखा खाते हैं तो रेड चिली सॉस डालें। और अब यहाँ पे बिल्कुल अच्छे से इसे मिला दें क्योंकि हमने सॉस पहले भी इसमें डाली है। अगर आपके ऊपर टेस्ट को आपको अच्छा लगता है तभी डालिएगा, नहीं तो आप रेड चिली सॉस डालिएगा। और ये देखें इसको अच्छे से मिलाकर टॉस कर दें और मज़े की लटपटी सी चिकन हो गई है फ्रेंड्स। और क्या मैं बताऊं आपको, बहुत ज़्यादा उम्दा बनी है। इसका जो टेस्ट है ना आपको बहुत पसंद आएगा, तो प्लीज़ एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा क्योंकि इस तरह की रोटी चपाती या पराठे के साथ में खाने के लिए चिकन हम हमेशा ढूंढते हैं जो कि मिलती नहीं है। तो मैंने ना क्रिएट करी, आप एक बार इसे ज़रूर ट्राई कीजिएगा क्योंकि इसका जो टेस्ट है बहुत पसंद आता है सबको। चलिए यहाँ पे चिकन रेडी हो गई है और अब आते हैं हम डो की तरफ, जिससे हम एक बहुत ही ज़बरदस्त नई तरह की रोटी बनाने जा रहे हैं। इसके लिए हमें क्या करना होगा, डो को हमारे गूँथ लेना होगा वापस और अब इसमें हमें थोड़ा सूखा फ्लावर लेकर इसकी लोइयाँ बना लेनी है। तो जितना मैंने डो लिया था ना फ्रेंड्स, उसकी तकरीबन यहाँ पे छः सात लोइयाँ बन गई हैं। और अब यहाँ पे हमें थोड़ा सा बोर्ड पे सूखा फ्लावर लेकर इसे बेल लेना है, बड़ा कर लेना है। बहुत ज़्यादा बड़ा नहीं करना है, इतना बड़ा कि प्रॉपर दिखे तब चपाती जैसी और पतली भी रहे। इधर तवा गरम कर लें और तवे पे ये रोटी डाल दें और ये Khameeri Roti आप जब इस चिकन के साथ में खाएँगे ना तो आप बस सब सब कुछ भूल कर इसे ही बार बार बनाना चाहेंगे, क्योंकि ये बहुत ज़्यादा अच्छी बनती है। एक बिल्कुल अलग नए अनोखे फ्लेवर और टेस्ट के साथ में ये चिकन बनता है, जिसे आपने एक बार ट्राई नहीं किया तो फिर क्या किया, क्योंकि ये बहुत ज़्यादा मज़े की है। यहाँ पे देखिए फ्रेंड्स, रोटी कितनी फुली फुली बन गई है और इस तरह की रोटी आप जब इस तरह की चिकन के साथ में खाएँगे ना तो एक अलग सा कॉम्बिनेशन लगेगा आपको और ऐसा कहीं रेस्टोरेंट ढाबे में भी आपको नहीं मिलेगा। तो एक बार ये घर पे मज़ेदार सा चिकन और ईजी सी चपाती या रोटी की रेसिपी अपने हाथों से आप बनाकर देखें और घर में सबको खिलाकर देखें। फिर आप मुझे ज़रूर बताइएगा, फीडबैक ज़रूर दीजिएगा कि कैसी लगी आपको। तो ज़बरदस्त सा हमारा चिकन और साथ ही हमारी रोटी और साथ में थोड़े से प्याज के लच्छे, बस कंप्लीट हो गया लंच या डिनर और कुछ नहीं चाहिए। और मज़े की ये रेसिपी इंजॉय करें फ्रेंड्स, फुल फैमिली मिलकर खाएं, सबको बहुत मज़ा आएगा। एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा। इस रोटी में एक फ्लफीनेस है, एक सॉफ्टनेस है जो कि इस चिकन के साथ में बहुत अच्छा लगता है। साथ ही चिकन बहुत ज़्यादा जूसी है, सॉफ्ट है, मॉइस्ट है। इसमें एक अलग फ्लेवर है, मैंने आपको बताया स्वीट एंड बहुत ज़्यादा अच्छा मज़े का फ्लेवर है इसमें। और ये देखिए रोटी के साथ में बहुत अच्छी लगती है। तो एक बार इस चिकन को ज़रूर ट्राई करें। इसको खाने का एक और तरीका मैं बताती हूँ फ्रेंड्स, जिसे आप रोल की तरह खा सकते हैं, बच्चों को भी दे सकते हैं, बच्चे भी बड़े शौक से खाएंगे। तो आप क्या करें, रोटी ले लें जो हमने बना कर रखी है फुली फुली Khameeri Roti, इसके ऊपर आप चाहे तो केचप लगाएं, मैं बता रही हूँ आपको। अगर बच्चों को देना थोड़ा सा मीठा कर सकते हैं आप, अंदर भी हमने डाला है, फिर भी आप चाहे तो ऊपर से भी लगा सकते हैं। और चिकन डाल दें, चिकन की बोटियों को आप चाहे तोड़ कर भी डाल सकते हैं। इसी के साथ प्याज के लच्छे डाल दें और इसके ऊपर डालें मेयोनीज़। तो यहाँ पे एक से दो बड़े चम्मच मेयोनीज़ डाल दें और इसी के साथ इसको बस रोल करें और फटाफट खा लें। इस तरह से भी आप इसको खा सकते हैं या फिर जैसे आपकी मर्ज़ी। आप, मैंने आपको इस तरह से भी बताया है, एक बार ट्राई कीजिएगा। रेसिपी अच्छी लगी वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, चैनल पर नए सब्सक्राइब कीजिएगा। फिर मिलूंगी मैं नेक्स्ट टाइम एक नई धमाकेदार ज़बरदस्त रेसिपी लेकर। तब तक अपना अपनी फैमिली का रखिएगा बहुत सारा ख्याल, दुआ में याद रखिएगा। Bye, thanks for watching.